Chapter 4 determinants exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है। Prove that this determinant is equal to x minus y, y minus z, z minus x into x y plus y z plus z x. अब हमें इसको प्रूफ करना है, ठीक है। तो हम इसकी एल एच एस ले लेते हैं, इसको हम लेट कर लेते हैं डिटर्मिनेंट के इक्वल। अब आप सबसे पहले देखो आपको क्या चाहिए, आंसर के हिसाब से चलेंगे, हमने प्रूफ आंसर के हिसाब से करना है, ठीक है। सबसे पहले चाहिए x minus y, अगर आप इसको इसको माइनस करोगे तो ये बनेगा x minus y। फिर चाहिए y minus z, तो हम इसको इसको माइनस करेंगे तो ये बनेगा y minus z। इसके बाद z minus x अभी नहीं बना सकते, एट ए टाइम दो ही ऑपरेशन लग सकते हैं। तो देखो क्या करेंगे, इस रो को इस रो से माइनस करेंगे, इस रो को इस रो से माइनस करेंगे, तो ये बनेगा operate R one, R one minus R two and R two, R two minus R three. तो देखो ये क्या आएगा, इस रो को इससे माइनस कर रहे हैं, ठीक है, ये आएगा x minus y, इसको इससे कर रहे हैं x square minus y square, इसको इससे y z minus z x. अब ऐसी ही R two, R two minus R three, तो ये आ जाएगा y minus z, फिर ये बनेगा y square minus z square, इसको इससे minus z x minus x y, और नीचे वाली रो सेम रखेंगे। अब अगला स्टेप देखो क्या करो, यहां पे A square minus B square लगाओ। A square minus B square होता है A minus B into A plus B, ठीक है। इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में कॉमन है z, तो ब्रैकेट में बचेगा y minus x. लेकिन ना मैं इनमें माइनस जेड कॉमन निकाल रहा हूं। माइनस जेड कॉमन निकालने से क्या होगा, देखो जब मैं इसमें से माइनस कॉमन निकालूंगा तो ये हो जाएगा प्लस का और ये हो जाएगा माइनस का। माइनस जेड इसलिए कॉमन निकाला क्योंकि मेरे को x minus Y चाहिए, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे भी, यहाँ पे भी A square minus B square, A minus B into A plus B, और यहाँ पे भी माइनस एक्स कॉमन निकाल रहा हूँ, उससे क्या होगा, यहाँ बचेगा y minus Z और नीचे वाली रो सेम रख दो, ठीक है। इसके बाद देखो इस रो में x minus y common और इस रो में y minus z common, तो आप ये बाहर निकालो, Taking x minus y and y minus z common from R one and R two respectively. तो यहाँ से x माइनस वाई बाहर आ जाएगा और यहाँ से y माइनस जेड बाहर आ जाएगा। यहाँ पे क्या रह जाएगा वन, यहाँ रह जाएगा x प्लस वाई और यहाँ रह जाएगा माइनस जेड। अब यहाँ से y माइनस जेड कॉमन लिया ना, यहाँ बचेगा वन, यहाँ पे बचेगा y प्लस जेड और यहाँ बचेगा minus x, z, z square x y, ठीक है। अब इसके बाद ना मेरे पास इतनी स्पेस नहीं है तो मैं ये वाला स्टेप ना नए पेज में दोबारा उतार रहा हूँ, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। मैंने देखो यहाँ पे ये जो लास्ट स्टेप पे मैं रुका था, मैंने यहाँ पे नए पेज में उतार दिया, ठीक है। अब देखो हमें x माइनस वाई चाहिए था, मिल गया, y माइनस जेड चाहिए था, मिल गया। अब क्या चाहिए, z माइनस एक्स। तो z माइनस एक्स देखो कैसे बनेगा, अगर मैं इन दोनों को माइनस करूं, इन दोनों को माइनस करूंगा तो ये बनेगा माइनस जेड, और ये माइनस करूंगा तो प्लस एक्स हो जाएगा। फिर मैं इनमें से माइनस कॉमन ले लूंगा तो ये z माइनस एक्स आ जाएगा, ठीक है, वो मेरे को ये मिल जाएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस रो को और इस रो को माइनस कर रहा हूँ। Operate R one, R one minus R two, तो ये हो जाएगा x minus y, y minus z. देखो इसको इससे माइनस करो, ये हो जाएगा ज़ीरो। देखो जब इसको इसको माइनस करोगे तो ये बनेगा x plus y minus y plus z. तो जब हम इसको खोलेंगे ये बनेगा x plus y minus y minus z, तो यहाँ रह जाएगा x माइनस जेड, है ना। तो मैं दोनों में से माइनस कॉमन निकालूंगा, ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ माइनस जेड माइनस एक्स, और देखो जब इन दोनों को माइनस करेंगे तो ये बनेगा माइनस जेड प्लस एक्स, तो इनमें से माइनस कॉमन निकाल के ये जेड माइनस एक्स आ जाएगा, और बाकी दोनों रो सेम रख दो, one y plus z minus x z z square x y, ठीक है। अब इस रो में देखो क्या कॉमन है, इस रो में z माइनस एक्स कॉमन है, तो ये बाहर निकाल लेते हैं। तो आप लिख लेना taking z minus x common from R one, तो यहाँ बचेगा माइनस वन, यहाँ बचेगा माइनस वन, बाकी दोनों रो सेम लिख दो।
ठीक है। अब इसके बाद देखो हमें चाहिए x y plus y z plus z x, ये चाहिए ना। तो देखो इसको पता है कैसे बनाएंगे, हम इसको एक्सपैंड करके बनाएंगे। अब एक्सपैंड करने के लिए ना किसी एक रो में दो ज़ीरो होना ज़रूरी है, तभी वो एक्सपैंड हो सकता है। तो देखो एक ज़ीरो तो है ना मेरे पास, तो दूसरा ज़ीरो के लिए क्या करूँगा, इन दोनों को अगर मैं इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस करूं तो देखो माइनस करूंगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो दो ज़ीरो मेरे पास आ जाएंगे। तो नेक्स्ट क्या कर रहा हूँ, operate C two, C two minus C three, तो ये बनेगा x minus y, y minus z, z minus x. ये पहला वाला कॉलम सेम रखो, इसको इससे माइनस करोगे ज़ीरो, इसको इससे माइनस करोगे तो ये प्लस का हो जाएगा y plus z plus x, और इसको इससे माइनस करो, ठीक है, और ये वाला कॉलम सेम रख दो। अब हम इसको एक्सपैंड कर देंगे, एक्सपैंड बाय आर वन, ठीक है। तो ये बनेगा x minus y, y minus z, z minus x. अब देखो यहाँ होता है प्लस माइनस प्लस, ये होता है ना, और ये दोनों ज़ीरो हैं तो वो तो ज़ीरो ही आ जाएगा, तो प्लस माइनस माइनस, तो ये हो गया माइनस वन। अब आपने क्या करना है, ये और ये छोड़ दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, तो ये बनेगा z square minus x y minus, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, y z plus z square plus z x, ठीक है। अब next step, x minus y, y minus z, z minus x minus, ये बनेगा z square minus x y minus y z minus z square minus z x, ठीक है। तो ये और ये कैंसिल, तो ये बन गया x y, y minus z, z minus x, ये माइनस से मल्टीप्लाई करो, ये होगा प्लस एक्स वाई, ये होगा प्लस वाई जेड, ये होगा प्लस जेड एक्स, ये आ गई हमारी आर एच एस। तो हेंस प्रूव्ड, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन का प्रूफ। क्वेश्चन नंबर टेंथ का फर्स्ट पार्ट है हमारे पास, show that x plus four, two x, two x, two x, x plus four, two x, two x, two x, x plus four, ये डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, हमें इसको प्रूफ करना है five x plus four into four minus x का होल स्क्वायर। तो देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले एल एच एस ले लो, x plus four, two x, two x, two x, x plus four, ये देखो मैंने एल एच एस ले ली, ठीक है। अब आंसर में देखो हमें क्या चाहिए सबसे पहले, सबसे पहले चाहिए हमें फाइव एक्स प्लस फोर। तो आप देखो फाइव एक्स प्लस फोर कैसे बनेगा। देखो अगर मैं इन तीनों को ऐड करूं, मतलब रो वन, रो टू और रो थ्री को ऐड करूं, तो देखो x plus two x, three x, three x plus two x, five x, five x plus four. तो मैं क्या करने जा रहा हूं, इस इन तीनों रो को ऐड करने जा रहा हूं। Operate R one, R one plus R two plus R three. तो ये बनेगा हमारे पास, ये देखो तीनों को ऐड करेंगे तो फाइव एक्स प्लस फोर, इन तीनों को ऐड करो, two x plus x, three x plus two x, five x, five x plus four. इसी तरह यहाँ भी two x plus two x, four x plus x, five x plus four, ठीक है। अब अगला स्टेप हम क्या करेंगे, अगले स्टेप में five x plus four common निकाल लो रो वन में से, ठीक है। देखो इस वाली रो में five x plus four common निकालो और यहाँ पे तीन वन बचेंगे, बचेंगे ना तीन वन। तीन वन को क्या करेंगे हम, दो जीरो बना के एक्सपैंड करेंगे, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या करने जा रहे हैं, दो जीरो बनाएंगे। एक्सपैंड करने के लिए कम से कम दो जीरो चाहिए एक रो या एक कॉलम में, ये चीज़ याद रखो, ठीक है। अब देखो इस कॉलम को इससे माइनस करूंगा तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, इस कॉलम को इससे माइनस करूंगा वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो दो जीरो बन जाएंगे। ऑपरेट सी वन, ये देखो पूरा कॉलम है ना, ये column one minus column two, column one minus column two और दूसरा column two minus column three, और ये ऑपरेशन हम कॉलम वन पे लगा रहे हैं और कॉलम टू पे। देखो वन माइनस वन जीरो, इसको इससे माइनस करो, देखो क्या बनेगा, टू एक्स माइनस एक्स और माइनस इससे भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये बनेगा एक्स माइनस फोर। फिर इसको इससे माइनस करो, two x minus two x zero. अब कॉलम टू को कॉलम थ्री से माइनस, वन माइनस वन जीरो। अब इसको इससे माइनस करो, x plus four minus two x, तो कितना बचेगा, एक्स में से टू एक्स क्या, माइनस एक्स, ठीक है। फिर इसको इससे माइनस, ये देखो इसको इससे मैंने माइनस पहले का किया हुआ है, तो वो कितना आता है, एक्स माइनस फोर, ठीक है।
अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, एक्सपैंड करेंगे। एक्सपैंड बाय, देखो यहाँ पे दो ज़ीरो है ना, तो मैं एक्सपैंड कर दूंगा आर वन से, एक्सपैंड बाय आर वन, तो ये बनेगा फाइव एक्स प्लस फोर। यहाँ पे देखो क्या होता है, प्लस माइनस प्लस, तो यहाँ पे तो दो ज़ीरो है ना, तो हम एक्सपैंड यहाँ से करेंगे, ये प्लस वन हो जाएगा। आपने क्या करना है, इसको और इसको जोड़ दो, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई और इसको, तो ये बनेगा x माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस, इसको इससे करोगे तो ज़ीरो। अब आप आंसर में देखो, आंसर देखो क्या है इसका, आंसर है इसका five x plus four into four minus x का होल स्क्वायर। आंसर क्या है इसका, five x plus four into four minus x का होल स्क्वायर। अब फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर बनाने के लिए क्या करो, इन दोनों में माइनस कॉमन, तो पहले माइनस कॉमन लेंगे तो पहले ये प्लस का हो जाएगा और एक्स माइनस का हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला स्टेप, माइनस का स्क्वायर करोगे वो प्लस हो जाएगा और पीछे क्या रह जाएगा, फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ये आ गई हमारी आर एच एस, ये हो गया हमारा प्रूफ्ड। क्वेश्चन नंबर टेंथ का सेकंड पार्ट दिया हमारे पास, ये डिटर्मिनेंट दिया हुआ है y plus k y y ऐसी इस फॉर्म में दिया हुआ है। हमें इसको प्रूफ करना है थ्री वाई प्लस के इंटू ये वाई स्क्वायर नहीं के स्क्वायर होगा, एक सेकेंड मुझे चेक करने दो, हाँ ये के स्क्वायर है, इसको दोबारा लिखना, यहाँ लिखते हैं k square into three y plus k, ठीक है। अब आंसर में देखो इसके चाहिए थ्री वाई प्लस के, तो थ्री वाई प्लस के देखो सामने ही दिख रहा है आपके। अगर आप इस रो को, इस रो को और इस रो को ऐड करो, देखो y plus y two y, two y plus y three y plus k, है ना। तो क्या करना है आपने, पहले एल एच एस ले लो, वाई प्लस के। आपने इस एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, सबके आंसर के हिसाब से चलना होता है हमें, फिर इजी हो जाता है करना। तो आप क्या करो, इस तीनों रो को ऐड कर दो, operate R one, R one plus R two plus R three, ठीक है। ये देखो क्या बनेगा, इसको इसको ऐड करो, ये बन जाएगा थ्री वाई प्लस के, फिर इसको इसको ऐड करो, देखो थ्री वाई प्लस के, फिर यहाँ पे भी इसको इसको ऐड करो, y plus y two y plus y three y plus k. अब हम क्या करेंगे, बाकी दोनों रो सेम लिख दो। अब देखो अगला स्टेप हम क्या करेंगे, three y plus k common निकाल लेंगे और तीन वन बनेंगे, दो जीरो बना के एक्सपैंड कर देंगे, ठीक है। तो अब क्या करो, ये three y plus k common निकालो, यहाँ बचेगा वन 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 और बाकी सेम लिख दो y y plus k y, फिर यहाँ पे y y y plus k। अब तीन वन बचे, तीन वन में हम क्या करेंगे, दो ज़ीरो बनाएंगे, एक्सपैंड कर देंगे। देखो इस कॉलम को इस कॉलम से माइनस करेंगे तो ये वन माइनस वन ज़ीरो, इस कॉलम को इस कॉलम से माइनस करेंगे वन माइनस वन ज़ीरो। तो क्या करना है, operate C one C one minus C two और C two C two minus C three. ये देखो क्या बचेगा, इस कॉलम को इससे वन माइनस वन ज़ीरो, इसको इससे माइनस करोगे तो ये बनेगा y माइनस वाई और माइनस इससे भी मल्टीप्लाई होगा, दोनों से होता है, ठीक है। तो ये बचेगा माइनस के, y माइनस वाई ज़ीरो। अब इस कॉलम को इस कॉलम से वन माइनस वन ज़ीरो, इसको इससे करो, वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, के बचेगा, और इसको इससे माइनस करोगे तो ये मैंने अभी किया था तो क्या आया था माइनस के, और थर्ड कॉलम सेम रख दो। अब दो ज़ीरो बन के रो वन में, देखो यहाँ पे दो ज़ीरो बन गए ना, तो हम इसको एक्सपैंड कर देंगे यहाँ से, एक्सपैंड बाय आर वन, यहाँ पे दो ज़ीरो बन गए, यहाँ लिखो वन, यहाँ से एक्सपैंड कर दो, ये बनेगा के स्क्वायर माइनस ज़ीरो। तो देखो ये के स्क्वायर हो जाएगा और ये हमारा प्रूफ हो गया, ये आ गई हमारी R H S, hence proved. Question number eleven का फर्स्ट पार्ट है, डिटर्मिनेंट दिया हुआ है A minus B minus C two A, ऐसी सब जगह ये दिया हुआ है, ठीक है। प्रूफ करना है A plus B plus C का होल क्यूब। तो अब देखो सबसे पहले A plus B plus C कैसे बनेगा, क्या बनाना है A plus B plus C. तो देखो बड़ा सिंपल है, अगर आप इस रो को, इस रो को और इस रो को ऐड करो तो देखो क्या बनता है। ये देखो मैंने क्या लिखा, A minus B minus C plus two B plus two C. तो माइनस बी में से टू बी गए बी, माइनस सी में से टू सी गए टू सी, तो देखो माइनस सी में से टू सी गए सी, तो देखो बन गया A plus B plus C. तो हम क्या करेंगे, इन तीनों रोज को ऐड करेंगे, ठीक है। ऑपरेट नहीं, पहले एल एच एस ले लो, A minus B B minus C two B B minus C minus A two B two C two C C minus A minus B ठीक है? अब आप क्या करो, इन तीनों रोज को ऐड करो। Operate R one R one plus R two plus R three तो हमने क्या करना है, इस रो को, इस रो को और इस रो को ऐड करना है। देखो, मैंने इन तीनों को ऐड करके तो आपको पहले ही बता दिया था A plus B plus C बनता है। अब आप इन तीनों को ऐड करो। Twice of A plus B minus C minus A plus two C देखो, ये बना ए बी माइनस सी और टू सी कितना हो जाएगा सी तो यहाँ भी आ गया A plus B plus C ऐसे ही आप इन तीनों को माइनस करो। टू ए में से ए गया ए टू बी में से बी गया बी और प्लस सी ठीक है? तो अब क्या करेंगे? ये कॉमन निकाल के ती और बाकी सेम लिख दो। तीन वन बनेंगे और दो ज़ीरो बना के एक्सपैंड कर देंगे। बाकी रो, दोनों रोज मैंने सेम लिख दी। ठीक है? अब क्या करो? ये रो कॉमन निकालो। A plus B plus C तीनों में कॉमन यहाँ बचेगा वन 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 और यहाँ लिखो two B B minus C minus A two B two C two C C minus A minus B ठीक है? अब क्या करो? इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस करो। वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा। फिर इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस करो। वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा। तो क्या करना है? इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस एंड सी टू इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस, दो ज़ीरो बन जाएँगे। A plus B plus C अब देखो वन माइनस वन ज़ीरो इसको इससे माइनस करो, देखो क्या बनेगा। Two B minus B minus C minus A ये बनेगा two B minus B plus C plus A तो देखो क्या बचेगा बी टू बी में से बी के बी तो ये बचेगा A plus B plus C इसको इससे माइनस करो, ये बनेगा ज़ीरो। अब कॉलम टू को कॉलम थ्री से, वन माइनस वन ज़ीरो, इसको इससे माइनस करो। देखो मैं यहाँ कर रहा हूँ, B minus C minus A minus two B, तो ये बनेगा B minus two B minus B minus C minus A, minus B minus C minus A, ठीक है। फिर इसको इससे माइनस टू सी माइनस सबसे मल्टीप्लाई होगा, माइनस सी माइनस इससे मल्टीप्लाई होगा प्लस ए और माइनस इससे मल्टीप्लाई होगा प्लस बी, तो ये बचेगा सी बचेगा ना इन दोनों में से, प्लस ए प्लस बी, तो ये आ गया A plus B plus C.
और बाकी सेम रख दो। थर्ड वाला कॉलम सेम लिख रहा हूँ। अब देखो दो ज़ीरो आ गए, अब हम इसको एक्सपैंड कर देंगे आर वन से, तो हमारा प्रूफ हो जाएगा एक्सपैंड बाय आर वन। तो ये बनेगा a plus b plus c one, इसको यहाँ से एक्सपैंड कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, ये बनेगा, ये दोनों सेम है, a plus b plus c का होल स्क्वायर माइनस इसको इससे करोगे तो ज़ीरो, ठीक है। तो ये आ गया a plus b plus c into a plus b plus c का होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, ये वन है, when bases are same powers are added, तो ये हो जाएगा a plus b plus c का होल क्यूब, और यही आर एच एस है, और ये हमारा प्रूफ हो गया क्वेश्चन नंबर इलेवन के फर्स्ट पार्ट का। क्वेश्चन नंबर इलेवन का सेकंड पार्ट है, डिटर्मिनेंट दिया हुआ है x plus y plus two z, z z ऐसे ही सब दिए हुए हैं, ठीक है। प्रूफ करना है two into x plus y plus z का होल क्यूब। तो देखो कैसे करेंगे, पहले हम एल एच एस ले लेते हैं, x plus y plus two z, फिर x y z z y plus z plus two x, x y z plus x plus two y. तो देखो कैसे प्रूफ करेंगे, हमें चाहिए x plus y plus z, है ना। तो देखो अगर मैं इस कॉलम, इस कॉलम और इस कॉलम को ऐड करूं, तीनों कॉलम्स को ऐड करूं, तो देखो क्या बनता है। पहले यहां देखो x plus y plus two z और प्लस करो x plus y, तो देखो कितना आ रहा है, ये ये बनेगा two x plus two y और प्लस टू जेड, और इन तीनों में टू कॉमन है, तो देखो two into x plus y plus z, two भी मिल जाएगा और x plus y plus z भी एक मिल जाएगा, है ना। तो क्या करना है, इन तीनों कॉलम्स को ऐड करना है। तो देखो क्या बनेगा ये, operate C one, C one plus C two plus C three. तो देखो क्या आएगा, इन तीनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, two into x plus y plus z. आप इन तीनों को भी ऐड करके चेक करो, देखो टू एक्स, टू वाई और टू जेड, तो यहाँ पे भी टू कॉमन निकाल के x plus y plus z. इसी तरह यहाँ भी चेक करो इन तीनों को ऐड करके, देखो x plus x two x, two y, z plus z two z, तो यहाँ पे भी टू कॉमन निकाल लो, x plus y plus z, ठीक है, और बाकी सारा सेम लिख दो। अब हम ये कॉमन निकाल लेंगे और तीन वन बनेंगे तो दो जीरो बना के एक्सपैंड कर लेंगे।
ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये पूरी टर्म कॉमन निकाल लो। ये देखो मैंने बाहर निकाल लिया, यहाँ बचेगा one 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 x y plus z plus two x, x y y z plus x plus two y. ठीक है, अब अगला स्टेप क्या करना है, यहाँ पे तीन वन है ना, देखो इस रो को इससे माइनस करेंगे तो ये बन जाएगा ज़ीरो, इस रो को इससे माइनस करेंगे ये भी बन जाएगा ज़ीरो। तो ऑपरेट, लेकिन इस बार जो ऑपरेशन है ना मैं वो आर टू पे लगाऊंगा, आर वन पे नहीं। R two, R two minus R one, आपकी मर्जी है आर वन पे भी लगा सकते हो। फिर आर थ्री, आर थ्री को आर टू से माइनस कर दूंगा। ठीक है, तो फर्स्ट रो को सेम रख लो, फर्स्ट रो को सेम रखो, ठीक है, वन एक्स वाई सेम। अब R two minus R one करो, इसको इससे minus, one minus one zero, इसको इससे माइनस करोगे तो क्या बचेगा y plus z, two x में से एक्स गया तो आ जाएगा एक्स, मतलब यहाँ बचेगा x plus y plus z, y minus y zero. अब इस रो को इससे माइनस करो, वन माइनस वन ज़ीरो। अब इसको इससे माइनस करना है, ठीक है, इसको इससे माइनस करोगे तो देखो मैं यहाँ कर रहा हूँ x minus y minus z minus two x, तो क्या बचेगा x minus two x minus x minus y minus z, और इसको इससे माइनस करो तो ये बनेगा z plus x plus two y minus y, तो ये आ जाएगा x, टू वाई में से वाई के y प्लस जेड। ठीक है, अब देखो दो ज़ीरो बन गए। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से एक्सपैंड करेंगे कॉलम वन से, expand by column one, two x plus y plus z. अब यहाँ देखो, यहाँ लिखेंगे वन, यहाँ देखो क्या होता है प्लस माइनस प्लस वन, ये और ये छोड़ दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा x plus y plus z का होल स्क्वायर, और इसको इससे करोगे तो ज़ीरो। ठीक है, अब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा x plus y plus z का होल क्यूब। ये आ गई हमारी आर एच एस। तो ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर इलेवन के सेकंड पार्ट का भी प्रूफ।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारे पास, प्रूव that ये डिटर्मिनेंट दिया हुआ है one x x square x square one x x x square one equal to one minus x cube का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हमें प्रूफ करना है। तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले हम एल एच एस ले लेते हैं, one x x square x square one x x x square one, ठीक है। अब देखो इसको कैसे प्रूफ करेंगे, सबसे पहले ना थोड़ा आर एच एस की तरफ देखो, ये दिया, ठीक है। इसको मैं लिख सकता हूँ वन का क्यूब माइनस एक्स का क्यूब, लिख सकते हैं ना ऐसा। तो यहाँ पे मैं a cube minus b cube लगा रहा हूँ। A cube minus b cube होता है a minus b into a square plus a b plus b square, ठीक है। ये फॉर्मूला आप यहाँ यूज करो। तो सबसे पहले ए माइनस बी, ए है वन और बी है एक्स, ए माइनस बी, फिर ए स्क्वायर, ए है वन, वन का square one plus a b, a है वन और बी है x, one into x x plus b square, b है एक्स, एक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो आपने देखा इसको खोल के हम ऐसा भी लिख सकते हैं। तो मैं सबसे पहले बनाऊंगा one plus x plus x square. अगर मैं, मेरे को क्या बनाना है, one plus x plus x square, तो मैं क्या करूंगा, अगर मैं इन तीनों को ऐड कर दूं, देखो इन तीनों को ऐड करने से अगर मैं इस रो, इस रो और इस रो को ऐड करूं तो मेरे पास बनेगा one plus x plus x square, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, इस रो को, इस रो को और इस रो को ऐड कर रहा हूं। Operate R one, R one plus R two plus R three, ठीक है। इन तीनों रोज को मैं ऐड कर रहा हूं, तो ये बनेगा one plus x plus x square, ये बनेगा one plus x plus x square, इसी तरह ये बनेगा one plus x plus x square, ठीक है। और बाकी सेम रख दो, एक्स स्क्वायर वन एक्स, फिर यहां बनेगा एक्स, एक्स स्क्वायर और वन, ठीक है। अब हम ये कॉमन निकालेंगे, one plus x plus x square common निकाल लो, यहां बचेगा वन वन वन। अब देखो तीन, अ, तीन वन आ गए ना, तो दो जीरो बना के भी एक्सपैंड किया जा सकता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, दो जीरो बनाएंगे। तो ऑपरेट हम क्या करेंगे, इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस करेंगे और इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस करेंगे। C one, C one minus C two and C two, C two minus C three, One plus x plus x square, ये देखो क्या बनेगा, वन, इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस कर रहा हूँ, वन माइनस वन ज़ीरो, इसको इससे माइनस कर रहा हूँ एक्स स्क्वायर माइनस वन, और इसको इसको माइनस कर रहा हूँ एक्स माइनस एक्स स्क्वायर। फिर इस कॉलम और इस, इस कॉलम और इस कॉलम को माइनस कर रहा हूँ, वन माइनस वन ज़ीरो, इसको इसको माइनस कर रहा हूँ वन माइनस एक्स, और इसको इसको माइनस कर रहा हूँ एक्स स्क्वायर माइनस वन, और ये सेम रख दो, ठीक है। अब एक्सपैंड, अगर अभी एक्सपैंड कर देंगे ना तो थोड़ा कैलकुलेशन मुश्किल हो जाएगी। अब ना यहाँ पे ध्यान दो, ये हमें प्रूफ करना था ना, और मैंने आपको बताया इसको ये लिखा मैंने, यही ये चीज़ बनानी है ना हमें। तो सबसे पहले देखो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ये है ज़ीरो। अब देखो एक्स स्क्वायर माइनस वन है ना यहाँ पे, तो मैं इसमें से माइनस कॉमन ले रहा हूँ, तो यहाँ पे आ जाए, ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का, ऐसा ही होगा ना ये। तो इसको ना मैं बना रहा हूँ a square minus b square, तो a square minus b square हो जाएगा a minus b into a plus b, है ना। फिर इन दोनों में से एक्स कॉमन, यहाँ बचेगा one minus x, zero one minus x. यहाँ भी देखो एक्स स्क्वायर माइनस वन है, ये सेम है ना दोनों, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को यही सेम चीज़ यहाँ लिख दो और यहाँ पे सेम लिख दो, ठीक है। अब अगला स्टेप देखो क्या करो, यहाँ से देखो क्या कॉमन है, वन माइनस एक्स और यहाँ से भी वन माइनस एक्स है ना। देखो one minus x one minus x, इस वाली कॉलम से वन माइनस एक्स और यहाँ से भी वन माइनस एक्स कॉमन निकाल रहा हूँ, तो यहाँ लिखना taking one minus x common from कहाँ से, सी वन और सी टू से, तो दो वन माइनस एक्स बाहर आएंगे, तो वो बन जाएगा वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ बचेगा zero minus one plus x और यहाँ बचेगा x, zero one minus one plus x, one x one, ठीक है। अब हम इसको एक्सपैंड करेंगे, एक्सपैंड बाय, देखो यहाँ पे दो जीरो है ना, तो हम एक्सपैंड करेंगे आर वन से, तो ये बनेगा वन माइनस एक्स का whole square one plus x plus x square, यहाँ बचेगा वन। अब इसको यहाँ से ये और ये छोड़ दो, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर माइनस इसको इससे मल्टीप्लाई एक्स, ठीक है। अब देखो इसको आगे कैसे सॉल्व करेंगे, One plus x plus x square. अब इसको यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओ, ये बनेगा one a square plus b square plus two a b, ये बन गया माइनस एक्स, ठीक है। ये बन गया वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर एक्स स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे बचेगा one two x minus x x और ये वाला एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर इसको क्या करो, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। अब देखो ये दोनों सेम है, है ना सेम, तो मैं इसको लिख रहा हूँ वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर क्या करो, इन दोनों का स्क्वायर बाहर निकाल लो, इन दोनों का देखो मैं स्क्वायर बाहर निकाल रहा हूँ और ये फॉर्मूला बन गया ना, ये मैंने आपको यहीं बताया था। ये देखो ये किसके इक्वल होता है, वन माइनस एक्स क्यूब का होल स्क्वायर। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, ये आ गई हमारी आर एच एस। तो ये हो गया हमारा ट्वेल्थ का proof. Question number thirteen, proof that ये हमारे पास डिटर्मिनेंट दिया हुआ है one plus a square minus b square two a b minus two b two a b one minus a square plus b square two a two b minus two a one minus a square minus b square equal to proof करना है one plus a square plus b square का होल क्यूब, ठीक है। तो देखो कैसे प्रूफ करेंगे, हम सबसे पहले इसकी आर एच एस लेंगे, एल एच एस लेंगे, one plus a square minus b square twice of a b minus two b two a b one minus a square plus b square twice of a. अब मेरी बात ना ध्यान से सुनना है इसमें, ठीक है। अब देखो हमें चाहिए one plus a square plus b square का होल क्यूब, मतलब हमें तीन one plus a square plus b square चाहिए, है ना। एक मैं यहां से बनाऊंगा, एक मैं यहां से बनाऊंगा, एक मैं यहां से बनाऊंगा और एक यहां से बनाऊंगा। One plus a square plus b square, ये तीनों बन जाएंगे तो उससे हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले ना आप यहां ध्यान दो, यहां पर है one plus a square minus b square, ठीक है। मेरे को इसको one plus a square plus b square करना है, ठीक है। अगर मैं इसको माइनस बी से मल्टीप्लाई करता हूं, माइनस बी से इसको मल्टीप्लाई करो तो ये कितना हो जाएगा, टू बी स्क्वायर, यही होगा ना। तो ये बनेगा one plus a square plus b square, ठीक है। तो मैं यहां पे क्या ऑपरेशन लगा रहा हूं, ऑपरेट, ये देखो ये सी वन है और ये सी थ्री है, सी वन सी वन, इसको देखो मैं किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूं, माइनस बी से, इस पूरे को करना है, ठीक है, माइनस बी सी थ्री। तो देखो ये क्या आएगा, पहला तो मैंने आपको बता दिया one plus a square plus b square बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, टू ए बी, ठीक है, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस बी से। किससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस बी से। तो ये बनेगा two a into minus b minus two a b, तो ये हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। फिर यहाँ पे है टू बी, ठीक है, इसको करना है माइनस बी से मल्टीप्लाई, तो ये बनेगा माइनस बी, इसको भी करो माइनस बी से, plus b a square plus b cube, तो ये आ जाएगा टू बी में से बी के b plus b a square plus b cube. अब इन तीनों में कॉमन देखो, बी कॉमन यहां बचेगा one plus a square plus b square, ठीक है, वो चीज मैं यहां लिख रहा हूं, ठीक है। अब अगला स्टेप देखो क्या करेंगे। अब देखो अगला स्टेप मैं ये बाकी ना मैं यहां पे लिखता हूं, अभी रुकना एक सेकेंड। अब देखो इस, इस वाले रो में से, कॉलम में से one plus a square plus b square common आ जाएगा, तो यहां क्या बचेगा वन जीरो बी, ठीक है, ये एक मिल गया। अब आ जाओ दूसरा मैं यहां से बनाऊंगा, यहां पे ध्यान दो, यहां पे है one minus a square plus b square, ठीक है, मुझे इसको प्लस बनाना है, क्या बनाना है, प्लस। अगर मैं इस कॉलम को ए से मल्टीप्लाई करूं, यहां पे है टू ए, अगर मैं इंटू ए करूं तो ये बनेगा टू ए स्क्वायर, यही बनेगा ना, तो ये बनेगा one minus a square plus two a square हो जाएगा a square plus b square, तो ये बन गया one plus a square plus b square, यहां बन जाएगा ना। अब यही ऑपरेशन हम यहां लगाएंगे, देखो मैं यहां क्या लिख रहा हूं, सी टू, सी टू, यहां पे इतनी स्पेस नहीं है, मैं यहां लिखता हूं, ठीक है, सी टू, सी टू, इसको मैंने, ये सी टू है ना, इसको मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, ए से, तो ये बन रहा है ए सी थ्री, ठीक है। तो यहां पे देखो क्या सी टू है टू ए बी, और इसको मैं कर रहा हूं ए से multiply, two a b minus two a b, ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। फिर यहां पे तो मैंने आपको बता दिया one plus a square plus b square बनता है। अब आ जाओ यहां पे माइनस टू ए, इसको मैं ए से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, ये बनेगा ए माइनस ए क्यूब, और ए से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस ए बी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा minus a minus a cube minus a b square. इन तीनों में माइनस ए कॉमन, यहां बचेगा one plus a square plus b square, one plus a square plus b square, ठीक है। और ये वाली रो सेम रख दो, कॉलम सॉरी, ठीक है, अब इस कॉलम में देखो क्या कॉमन है, देखो इस कॉलम में one plus A square plus B square common है, तो बाहर हो जाएगा होल स्क्वायर, तो मैंने यहाँ से भी कॉमन निकाली, यहाँ बचेगा ज़ीरो वन ए। ठीक है, ये हो गए हमारे दो स्टेप। अब लास्ट हमें कहाँ से बनाना है, लास्ट हमें बनाना है इससे। ठीक है, यहाँ पे है one minus A square minus B square, मेरे को इन दोनों को प्लस बनाना है। अगर मैं इसको ए से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये बनेगा टू ए स्क्वायर। देखो मैं इन दोनों को ऐड करूंगा, ये प्लस हो जाएगा। अगर मैं इसको माइनस बी से मल्टीप्लाई करता हूँ, माइनस बी से, तो ये बनेगा प्लस टू बी स्क्वायर। तो देखो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और ये हो जाएगा बी स्क्वायर। ठीक है, तो क्या ऑपरेशन लगाना है, ये है R three, R three plus इसको देखो मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, ए से, ए आर टू, और इसको मैंने मल्टीप्लाई किया माइनस बी से। देखो मैंने माइनस बी से किया था आर वन। अब यही ऑपरेशन आप आर थ्री पे लगाओ, ये लगाओगे और प्रूफ हो जाएगा। ठीक है, one zero minus two B, R three पे लगाना है इसलिए बाकी सेम रख रहा हूँ। अब देखो सबसे पहले यहाँ ये पूरी रो रो पे लगाना है, आर थ्री, आर थ्री है B, A R two, R two है zero, A into zero zero, minus B R one, R one है वन, तो minus B into one minus B, ये हो गया ज़ीरो। ठीक है, अब यही ऑपरेशन यहाँ लगाओ, आर थ्री है ए, फिर यहाँ पे देखो कितना है ए, ये माइनस ए था ना, माइनस ए था, मैंने one plus A square plus B square common निकाला, माइनस ए। अब क्या करो अगला, इसको ए से मल्टीप्लाई करना है, ये बनेगा प्लस ए, और इसको ज़ीरो को माइनस बी से, तो ये हो जाएगा ज़ीरो, तो ये और ये कैंसिल, ये आ जाएगा ज़ीरो। अब यहाँ आ जाओ, one minus A square minus B square, देखो इसको मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, ए से, तो ये बन गया टू ए स्क्वायर, और इसको मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, माइनस बी से, तो ये बन गया टू बी स्क्वायर, तो ये आ जाएगा one plus A square plus B square. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप देखो दो जीरो कहाँ पे है, अब दो जीरो कहाँ पे है, देखो इस रो में दो जीरो है, तो मैं इसको एक्सपैंड कर दूंगा कॉलम सी वन से, एक्सपैंड बाय सी वन, तो देखो यहाँ क्या आ जाएगा, one plus A square plus B square का होल स्क्वायर, वन, ये और ये जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे, तो ये बनेगा one plus A square plus B square, इसको इस, ये मरेगा माइनस ज़ीरो। तो देखो ये बन जाएगा, ये और ये मल्टीप्लाई होके one plus A square plus B square का होल क्यूब। ये आ गई हमारी आर एच एस, और ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का प्रूफ।
क्वेश्चन नंबर 14 है हमारे पास, prove that determinant equal to A square plus one A B A C A B B square plus one B C C A C B C square plus one equal to one plus A square plus B square plus C square. ये हमें प्रूव करना है। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले एल एच एस ले लेते हैं। ए स्क्वायर प्लस वन को ना मैं वन प्लस ए स्क्वायर लिख रहा हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैसे। इसी तरह A B, B square plus one को लिख रहा हूँ one plus B square B C C A C B और सी स्क्वायर प्लस वन। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, मेरे को बनाना है वन प्लस ए स्क्वायर, वो तो है, प्लस चाहिए बी स्क्वायर प्लस चाहिए सी स्क्वायर। अगर मैं इसको बी से मल्टीप्लाई करूं इस कॉलम को, तो यहाँ पे बी स्क्वायर बन जाएगा, है ना, तो मेरे पास बी स्क्वायर आ जाएगा। और इस कॉलम में मेरे को चाहिए सी स्क्वायर, तो मैं इसको सी से मल्टीप्लाई करूंगा तो सी स्क्वायर आ जाएगा। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको ए से मल्टीप्लाई, इसको बी से मल्टीप्लाई, इसको सी से मल्टीप्लाई, इससे मेरे पास one plus A square plus B square plus C square बन जाएगा। देखो कैसे, मल्टीप्लाई, सी वन, कॉलम वन को ए से, कॉलम टू को बी से और कॉलम थ्री को सी से, ठीक है। अगर आप मल्टीप्लाई करो ना तो आपको डिवाइड भी करना होता है, तो इसलिए बाहर आ जाएगा वन बाय ए बी सी, ठीक है। इस कॉलम को कर रहे हैं ए से, तो ये बनेगा A into one plus A square, ये बनेगा ए स्क्वायर बी, ये बनेगा सी ए स्क्वायर, ठीक है। फिर इस कॉलम को कर रहे हैं बी से, तो ये बनेगा ए बी स्क्वायर, ये बी रखो बाहर वन प्लस बी स्क्वायर, और इसको बी से, ये बनेगा सी बी स्क्वायर। फिर इसको कर रहे हैं सी से, तो ये बनेगा ए सी स्क्वायर, ये बनेगा बी सी स्क्वायर और ये बनेगा C into one plus C square, ठीक है। अगला स्टेप क्या करना है, इस रो में देखो क्या कॉमन है, ध्यान से देखो, इस रो में ए कॉमन, इस रो में बी कॉमन, इस रो में C common. Taking A B and C common from R one, R two and R three respectively. तो बाहर निकाल लो A B C, upon A B C हो जाएगा, यहाँ बचेगा वन प्लस ए स्क्वायर, यहाँ बचेगा बी स्क्वायर सी स्क्वायर। देखो मैंने बना दिया, यही चाहिए था ना हमें। फिर यहाँ से बी कॉमन लिया, A square one plus B square C square, यहाँ से सी कॉमन लिया, अब हमें प्रूफ क्या करना था? हमें प्रूफ करना था one plus a square plus b square plus c square, ठीक है। तो देखो आप इन तीनों को ऐड करो, इन तीनों कॉलम्स को ऐड करो, देखो आपके पास सब जगह बनेगा, है ना। तो इसलिए मैंने मल्टीप्लाई किया था। तो अब क्या करो, इनको ऐड कर देते हैं। Operate C one, C one plus C two plus C three, तो यहाँ बन जाएगा, देखो तीनों को ऐड करेंगे, one plus a square plus b square plus c square, फिर यहाँ पे भी one plus a square plus b square plus c square, और इसी तरह यहाँ पे भी one plus a square plus b square plus c square. अब आप ये कॉमन निकाल लो, तीन वन बनेंगे, दो जीरो बना के एक्सपैंड कर दो। अब ये पूरी टर्म कॉमन निकाल लो, ये देखो मैंने इस कॉलम से ये कॉमन निकाल लिया, यहाँ बच गया वन वन वन, यहाँ पे मैंने बी स्क्वायर नहीं लिखा, b square one plus b square b square, c square c square one plus c square. अब आप इसको एक्सपैंड नहीं, पहले दो जीरो बनाओ, ऑपरेट ऑपरेट, देखो मैं इस रो को इस रो से माइनस कर रहा हूँ जिससे ये वन माइनस वन जीरो हो जाए, तो लेकिन मैं are to पे ऑपरेशन लगा रहा हूँ, R two R two minus R one, ठीक है। मैंने क्या किया, इस रो को इससे माइनस कर रहा हूँ और इस रो को इससे माइनस कर रहा हूँ, R three R three minus R one. अब मेरे पास ना इतनी स्पेस नहीं है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। ये बनेगा one plus a square plus b square plus c square. अब देखो इस रो को इससे माइनस करो, वन माइनस वन जीरो, इसको इससे माइनस करोगे b square b square cancel one, oh sorry एक सेकेंड, नीचे वाली रो तो पहले ऊपर वाली सेम रखो क्योंकि हम माइनस कर रहे हैं R two minus R one, इसको इससे minus one minus one zero, इसको इससे माइनस करोगे वन बचेगा, c square minus c square zero. अब इस R three minus R one, इसको इससे minus one minus one zero, इसको इससे माइनस करोगे तो बनेगा b square minus one plus b square, तो ये आएगा b square minus one minus b square, तो बचेगा माइनस वन, और इसको इससे माइनस करोगे वन। अब देखो दो जीरो आगे, तो एक्सपैंड कर लो, एक्सपैंड बाय, uh, सी वन, तो यहाँ बचेगा वन, ये देखो इसको और इसको छोड़ दो, वन माइनस ज़ीरो, तो ये प्रूफ हो गया one plus a square plus b square plus c square. ये होगी आर एच एस, ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का प्रूफ।
क्वेश्चन नंबर 15 है हमारे पास। Let A be a square matrix of order three into three, then determinant of K A is equal to what. देखो मैंने आपको इससे पहले वाले पार्ट में आपको फॉर्मूला बताया था ना इसका, <clears throat> मैंने बताया था अगर ए का ऑर्डर एन क्रॉस एन है तो के बाहर आएँगे एन, कितने के बाहर आएँगे एन, तो इसका ऑर्डर है थ्री इंटू थ्री, तो इसमें कितने के बाहर आएँगे तीन। तो आप कौन से वाले पार्ट को टिक करोगे, सी वाले को, तो सी वाले को टिक कर लेना, इसका ऑप्शन है सी। ठीक है, अब आ जाओ सिक्सटीन। सिक्सटीन देखो क्या लिखा है, which of the following is correct. Determinant is a square matrix, determinant is a square matrix, matrix associated to a matrix, determinant is a number associated to a square matrix. देखा जाए तो ये भी करेक्ट है, लेकिन ये आधी आधी डेफिनेशन है। ये देखो दोनों आधी आधी डेफिनेशन है, तो ये दोनों को जब हम कंबाइन करेंगे तो ये पूरी डेफिनेशन बनती है, इसलिए इसका ऑप्शन है सी। ठीक है, अगर आपको मेरे पहले दिन का जब मैंने डिटर्मिनेंट शुरू किया था पहली वाली वीडियो का, तो उसमें मैंने आपको डेफिनेशन भी यही लिखाई है, determinant is a number associated to a square number. तो इसका ऑप्शन है सी, सी को टिक कर लेना। तो ये होगी हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट।